जी तो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब ठीक होंगे। आज की वीडियो में बात करेंगे आपसे चैप्टर नंबर 5 की physical states of matter. करते हैं TEST YOUR SELF 5.1। आखिर 5.1 हमें क्या कहना चाह रही है? पहला सवाल अगर हम देखें तो लिखा हुआ है कि why the rate of diffusion of gases is rapid than that of liquids, कि जो रेट ऑफ डिफ्यूजन है गैसेस का, रैपिड मीन तेज़ होता है लिक्विड के साथ, यानी कि गैसेस जल्दी डिफ्यूज़ करती हैं बनस्बत के लिक्विड्स। तो प्यारे बच्चों, इसका जवाब आप यहाँ से ले सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, मैं बड़ा समझा देता हूँ आपको। The rate of diffusion is related to motion of molecules, कि डिफ्यूजन का ताल्लुक किससे है? रेट ऑफ मोशन से, यानी कि मोशन कितना तेज़ है, यानी कि कोई चीज़ पार्टिकल कितना ज़्यादा मूव कर रहा है। याद रखिएगा गैसेस के पार्टिकल्स ज़्यादा मूव करते हैं जबकि लिक्विड के पार्टिकल्स कम मूव करते हैं। उनकी काइनेटिक एनर्जी लिक्विड्स की कम होती है बनस्बत के सॉलिड्स के। So faster the motion greater will be the rate of diffusion. तो जितने ज़्यादा पार्टिकल्स का मोशन तेज़ होगा उतनी ही ज़्यादा डिफ्यूजन होगी। तो आप कह सकते हैं the motion of gas molecule is very much faster than that of liquids. तो जो गैसेस हैं उनका जो मोशन है वो फास्टर होता है comparative with the liquid molecules. So therefore the rate of diffusion of gases is rapid than that of liquids. और आप यही कह सकते हैं कि इसलिए हम कहेंगे कि rate of diffusion of gases जो है वो क्या होगा, रैपिड होगा देन that of liquids, यानी कि लिक्विड से ज़्यादा रेट ऑफ डिफ्यूजन किसका होगा, गैसेस का होगा। जी तो प्यारे बच्चों, दूसरा सवाल ये किया जा रहा है कि why are the gases compressible. जो गैसेस होती हैं उनको कंप्रेस किया जा सकता है, आखिर ये कंप्रेसिबल क्यों है, आखिर गैसेस कंप्रेस क्यों हो जाती हैं? तो प्यारे बच्चों, अगर हम बात करें गैसेस कंप्रेसिबल क्यों होती हैं तो हम जवाब कंप्रेसिबिलिटी ही देंगे। कैसे देंगे? देखें, अब आपको पता है कि गैस के पार्टिकल्स के दरमियान जो एम्प्टी स्पेसेस होती हैं वो ज़्यादा होती हैं। लेट्स से दैट मैं आपको ये बात थोड़ा ग्राफिकली समझाने की कोशिश करता हूँ कि अगर हमारे पास लेट्स से दैट कि यहाँ पे आ, दो पार्टिकल्स नज़र आ रहे हैं, अब इनके दरमियान आप फासला देख लें, क्या हो सकता है कि इन दोनों को अगर यहाँ से ताकत मिले, ठीक है, तो ये क्या कर सकते हैं, आप इस पार्टिकल के करीब लेके जा सकते हैं, ऐसे ही है ना, इसको भी इसके करीब लेके जा सकते हैं। तो दोनों का जो फासला है वो क्या हो जाएगा, थोड़ा कम हो जाएगा। फासला देखें कम हो गया, क्यों हुआ? क्योंकि इन दोनों पार्टिकल्स को क्या लगी, फोर्स लगी। इस फोर्स का क्या नाम होगा, प्रेशर लगा। जैसे लेट्स से दैट आपके पास एक इंजेक्शन है, ठीक है, और उस इंजेक्शन में जो है क्या लगा हुआ है, पिस्टन लगा हुआ है। अब देखें ना, यहाँ पर गैस मौजूद है इसके अंदर, ठीक है। अब क्या करेंगे आप, यहाँ से हाथ रख देंगे, ठीक है, इसको बंद कर देंगे, और जब आप पिस्टन को यहाँ से प्रेशर लगाएंगे, दबाएंगे, तो गैस के पार्टिकल्स क्या होंगे, आगे की तरफ मूव करेंगे। तो आप क्या करेंगे, नतीजा क्या निकलेगा, नतीजा ये निकलेगा प्यारे बच्चों कि पिस्टन जो है वो आगे की तरफ मूव कर जाएगा और गैस का वॉल्यूम क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। ये देखें, ये वॉल्यूम अगर वी वन था तो ये वॉल्यूम क्या हो गया, वी टू हो गया। तो ऐसा क्यों हुआ? ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि गैसेस ने प्रेशर बर्दाश्त करके अपने दरमियान का जो वॉल्यूम था वो क्या कर लिया, कम कर लिया। इस तरीके से क्या सीन हुआ, यानी कि गैस जो है वो क्या हो गई, कंप्रेस हो गई। प्यारे बच्चों, गैस क्या हो गई, कंप्रेस हो गई। तो प्यारे बच्चों यहाँ पे आप कह सकते हैं, तो आई होप प्यारे बच्चों due to large empty spaces the molecule of gas come close upon applying pressure. तो आप ये समझ गए होंगे कि जो उनके दरमियान एम्प्टी स्पेसेस होती हैं गैस पार्टिकल के दरमियान, अगर आप क्या करेंगे, आप यू नो गैस के ऊपर जो है प्रेशर लगाएंगे तो वो क्लोज हो जाएंगे दूसरे की। इसको क्या बोल देंगे, कंप्रेसिबिलिटी बोल देंगे। जी प्यारे बच्चों, अगर अगले सवाल की बात करें तो तीसरा सवाल है what do you mean by pascal. Pascal से जो है वो क्या मुराद है, how many pascals are equal to one A T M. तो प्यारे बच्चों what do you mean by pascal, ये वाला सवाल था। तो pascal is a unit of pressure, ये तो सबको पता होगा कि पास्कल भी प्रेशर का यूनिट है, एटीएम भी यूनिट का, प्रेशर का यूनिट है, न्यूटन पर मीटर भी आपको पता है कि न्यूटन पर मीटर स्केयर भी जो है प्रेशर का यूनिट है। इसके अलावा आपको पता है कि मिलीमीटर ऑफ एच जी भी प्रेशर का यूनिट है, टॉर भी प्रेशर का यूनिट है। तो वन ए टी एम तो one one three two five newton per metre square के बराबर होता है। ये मैंने बात आपको लेक्चर्स के अंदर भी बताई। तो डेफिनेटली जब आप वन न्यूटन पर मीटर स्क्वायर को देखते हैं तो वन पास्कल के बराबर होता है, ये भी बात पीछे लिखी हुई है। तो वन ए टी एम जो है one one three two five pascals के बराबर होगा। तो कह रहे हैं कि अगर आपको पता है कि what do you mean by pascal, pascal क्या होता है, एक पास्कल में कितने ए टी एम होते हैं, तो एक पास्कल में जो है वो कितने ए टी एम होते हैं हमने ये बताना है। How many pascal are equal to one eight, बल्कि एक ए टी एम में कितने पास्कल होते हैं ये बताना है। तो वन ए टी एम में जो है one one three two five pascals होते हैं। वन ए टी एम में one one three two five newton per metre होते हैं। हमें ये पता है कि वन न्यूटन पर मीटर इतने पास्कल के बराबर है, इसलिए हम ये कह सकते हैं कि वन ए टी एम जो है इतने पास्कल्स के बराबर होता है। देखें ना, अगर वन ए टी एम इतने न्यूटन पर मीटर के बराबर है तो जब हमने यही कह दिया कि एक न्यूटन पर मीटर जो है एक पास्कल के बराबर है, तो फिर न्यूटन पर मीटर यहाँ लिखा हो यहाँ पास्कल लिखा हो, कोई फ़र्क तो नहीं है ना। तो लिहाजा हम यही कर दिया कि हमने यही वैल्यू लिख के यहाँ पास्कल लिख दिया, वन ए टी एम के बराबर ही आ गई, ठीक है। उसके बाद चलते हैं अगले सवाल की तरफ। अच्छा, चौथा सवाल किया जा रहा है जी, why the density of a gas increase on cooling. तो प्यारे बच्चों, density of a gas increase on cooling because gas molecules come close to each other and the mass per unit volume increase in this way. Definitely जब आपको मैंने एक डायग्राम दिखाई जिसमें आपको नज़र आ रहा था कि ये दो हमारे पास पार्टिकल्स हैं, ये करीब आ गए। आप सोचें कि अगर आपके पास दो ब्लॉक्स हैं, लेट्स से दैट कि ब्लॉक नंबर वन है और ये ब्लॉक नंबर टू है। अब इसमें क्या सीन हो रहा है कि पार्टिकल्स के फासले ज़्यादा हैं और जब ये देखें करीब आ जाएंगे तो पार्टिकल्स के फासले क्या हो जाएंगे, कम हो जाएंगे। तो प्यारे बच्चों जब फासले कम हो जाएंगे पार्टिकल्स की तादाद भी तो बढ़ जाएगी ना, तो मैस बाय वॉल्यूम क्या हो गया, इंक्रीज़ हो गया। यहाँ तो नॉर्मल है ना, यहाँ पे मैस बाय वॉल्यूम जो भी होना है वो तो नज़र आ रहा है आपको, लेकिन यहाँ पे क्या हो गया, मैस बाय वॉल्यूम इंक्रीज़ हो गया। जब मैस बाय वॉल्यूम इंक्रीज़ हो जाता है प्यारे बच्चों, तो हम कहेंगे कि डेंसिटी जो है वो क्या हो जाती है, इंक्रीज़ हो जाती है। ये रो है, डेंसिटी को उससे ज़ाहिर करते हैं, ये डेंसिटी है। आपको बोर्ड में आ सकता है कि गैसेस की डेंसिटी का यूनिट क्या है, तो वो होता है डी एम क्यूब, ठीक है, ग्राम पर डी एम क्यूब, बल्कि मैंने ये पर दो दफ़ा लगा दिया, तो ग्राम पर डी एम क्यूब, ठीक है, ऐसे लिख लें, या फिर ग्राम पर D M cube in minus three ऐसे लिख लें, तो दोनों बातें एक तरह ही हैं। प्यारे बच्चों उसके अलावा एक और बात याद रखिएगा, जो लिक्विड्स होते हैं या फिर सॉलिड्स होते हैं उनका जो डेंसिटी का यूनिट होगा ग्राम पर डी एम क्यूब नहीं होगा, ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब, याद रखना है एम सी क्यू बोर्ड का। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि कूलिंग करने से क्या होता है, पार्टिकल्स एक दूसरे के करीब आ जाते हैं, तो जब करीब आ जाते हैं तो density of the gas increase, तो उनकी डेंसिटी जो होती है गैस की क्या हो जाती है, इंक्रीज हो जाती है। तो प्यारे बच्चों पांचवा सवाल ये किया जा रहा है कि why is the density of a gas measured in gram per decimetre cube. अब वही डेंसिटी से यूनिट से रिलेटेड सवाल किया जा रहा है। So while that of a liquid is gram per centimetre cube, तो अगर डेसीमीटर क्यूब और सेंटीमीटर क्यूब का क्या कंपेरिजन आ रहा है? तो प्यारे बच्चों देखो ये यूनिट जो है वो ग्राम पर डी एम क्यूब में एक्सप्रेस किया जाता है, ये यूनिट जो है वो लिक्विड्स का कह लेंगे या सॉलिड्स का ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब में एक्सप्रेस किया जाता है। ऐसा क्यों होता है? देखें the density of a gas is very small, जो गैस की डेंसिटी है वो बहुत छोटी सी चीज़ है, इट इज़ एक्सप्रेस। अब स्मॉल वैल्यूज़ को जो है फिर आपने किस में एक्सप्रेस करना है, ग्राम पर डेसीमीटर क्यूब में, ये गलत लिखा हुआ है। तो the figure becomes very small which is difficult to read. अच्छा बल्कि सही लिखा हुआ है कि if it is expressed in gram per centimetre cube, अगर हम स्मॉलर डेंसिटीज़ को किस में एक्सप्रेस करेंगे, अब देखें ना डेसी और सेंटी, ये आपने फिजिक्स में पढ़ा हुआ है। डेसी जो है एक छोटी वैल्यू को रिप्रेजेंट करता है, सेंटी बड़ी वैल्यू को रिप्रेजेंट करता है, तो इसलिए छोटी वैल्यू के लिए फिर डेसीमीटर क्यूब का यूनिट, क्योंकि गैसेस की डेंसिटीज़ कम होती हैं इसलिए उसके लिए यूनिट भी जो है वो छोटा होगा, जबकि जो लिक्विड्स होते हैं उनके लिए डेंसिटीज़ जो है ज़्यादा होती हैं, गैस सॉलिड्स की डेंसिटीज़ ज़्यादा होती हैं, इसलिए यूनिट भी जो है वो क्या होगा, बड़ा यूज़ होगा। तो क्लियर होगा ये point. So if the density of a gas is expressed in grams per decimetre cube, it becomes very easy to read. अगर हम डेसीमीटर क्यूब में करेंगे तो हमारे लिए रीडिंग करना भी क्या हो जाएगा, ज़रा नंबर्स को डील करना, भी बड़े बड़े नंबर लिखने पड़ेंगे ना, सेंटी ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब में जो डिजिट्स हैं, नंबर्स हैं, इनके पीछे जो वैल्यूज़ आती हैं वो बड़ी ज़्यादा ज़्यादा बड़ी हो जाएंगी। तो उसको ईजी करने के लिए क्या कर दिया हमने, ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब की जगह गैस के लिए क्या यूनिट यूज़ कर लिया, ग्राम पर डेसीमीटर क्यूब।
So it becomes easy to read. So the density of a liquid is very high as compared to the gases. That is why it is expressed in gram per centimeter cubes. Liquids की डेंसिटीज बहुत ज़्यादा होती हैं, सॉलिड्स की ज़्यादा होती हैं, इसलिए उनको ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब में एक्सप्रेस किया जाता है। सो अगले सवाल की तरफ चलते हैं। प्यारे बच्चों, अगला सवाल किया जा रहा है कन्वर्जन का, कि कन्वर्ट कर लें सेंटीमीटर को एटीएम में, एटीएम को टॉर में, एटीएम को पास्कल्स में। तो ये कैसे होगा ये हम देख लेते हैं। तो ये बच्चों को थोड़ा सा मुश्किल लगते हैं, वैसे इसको ट्राई करते हैं। देखें, हज़ार सौ सेंटीमीटर क्यूब सौ मिलीमीटर के बराबर होता है। सेंटी को हटा दिया ना, हज़ार से मल्टीप्लाई किया तो ये हज़ार हो गया, ठीक है। सो सेंटी में टेन पावर नेगेटिव टू होता है ना, तो उसे मल्टीप्लाई करोगे तो ये हो जाएगा। तो अब सौ सेंटीमीटर किसके बराबर है? हज़ार मिलीमीटर के बराबर है। तो सेवेंटी सिक्स सेंटीमीटर किसके बराबर होना चाहिए? सेवन सिक्सटी मिलीमीटर के बराबर होना चाहिए। और हमें ये पता है कि ये वैल्यू वन एटीएम के बराबर होती है, लेकिन सवाल वो कर रहा है सेवेंटी सेंटीमीटर जो है वो एच जी का कितने एटीएम के बराबर होगा। हमें तो मिलीमीटर का पता है, जो हमें वैल्यू याद है, याद है ना हमें सेवन सिक्सटी मिलीमीटर एच जी जो है वन एटीएम के बराबर होता है। तो ऐसे ही कर लेते हैं, दोनों तरफ क्या कर देते हैं, सेवेंटी कर लेते हैं। जब सेवेंटी सिक्स सेंटीमीटर जो है वो सेवन सिक्सटी मिलीमीटर के बराबर होता है, तो हम ये कह लेते हैं ना फिर सेवेंटी सेंटीमीटर जो है सेवेंटी मिलीमीटर के सेवन हंड्रेड मिलीमीटर के बराबर होगा, ये क्या लेते हैं हम। तो एटीएम का नहीं पता अब हमें, तो लिहाजा क्या करेंगे हम, तो करने के लिए बस यही है कि सेवेंटी सिक्स सेंटीमीटर जो है वन एटीएम के बराबर है, तो इसलिए वन सेंटीमीटर जो है वन बाई वन सेवेंटी, क्योंकि देखें इस वैल्यू को आगे से डिवाइड कर देंगे, ठीक है ना। तो जब इसको आप डिवाइड कर देंगे तो फिर सेवेंटी को दोनों तरफ क्या कर देना, मल्टीप्लाई कर देना है, तो क्या आंसर आएगा, zero point nine two A T M आएगा। उसके बाद सवाल करते हैं seventy six millimetre of H G seven sixty torr के बराबर होता है, वन एटीएम के बराबर होता है, सेवन सिक्सटी टॉर भी याद रखिएगा, ये seven sixty millimetre of H G भी वन एटीएम के बराबर होता है। तो one A T M is equal seven sixty torr. तो अब डेफिनेटली यहाँ पर क्या करना है, three point five A T M करना है, दोनों को, दोनों तरफ थ्री पॉइंट फाइव को मल्टीप्लाई कर देंगे। तो यहाँ पर जब थ्री पॉइंट फाइव को मल्टीप्लाई करेंगे आंसर सेम आ जाएगा, क्योंकि three point five one ज़ार थ्री पॉइंट फाइव। लेकिन जब यहाँ पर आप मल्टीप्लाई करेंगे इसके साथ तो आंसर क्या आ जाएगा, two six six zero torr. Calculator से करके देख लें आप ये। उसके बाद वन एटीएम बराबर है one one three two five pascals के। तो हमें ये भी पता है कि डेफिनेटली ये बात तो सही लिखी इसने, जो कि नॉर्मली है। तो हमने क्या करना है, one point five A T M करना है, ये हमें चाहिए। तो दोनों तरफ क्या मल्टीप्लाई कर देंगे, वन पॉइंट फाइव को। इसको जब इससे मल्टीप्लाई करेंगे ये सेम रह जाएगा, लेकिन जब आप इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे यानी इससे कर देंगे तो क्या आंसर आ जाएगा, one five one nine eight seven point five pascal. Calculator से करके आप देख लें। तो बहरहाल तीनों कन्वर्जन मैंने आपको करना सिखा दी। होप्स आपको वीडियो पसंद आई होगी। चैनल को सब्सक्राइब करें, अपना ख्याल रखें, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। That's it, thank you so much. और मज़ीद वीडियोज़ के लिए लिंक्स में डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है, उसको आप फॉलो कर सकते हैं।